हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप लोग। आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश पुलिस का practice set सॉल्व करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं और ये सेशन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, तो सेशन को पूरा अटेंड करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, धीरे धीरे का समास क्या होगा। धीरे धीरे का समास, तो द्वंद्व समास तो ये है नहीं, इसमें हो जाएगा आपका अव्ययी भाव समास। ओके, दूसरे क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। दूसरा क्वेश्चन, आंख ना दीदा काढ़े कसीदा, लोकोक्ति का अर्थ क्या है। तो इस लोकोक्ति से आपका क्या अर्थ निकल रहा है। पहला, बहुत निपुण बनना, ये तो नहीं है। साधन ना होने पर भी काम कर लेना, ये करेक्ट आंसर है। करेक्ट आंसर नहीं, ये भी गलत है क्योंकि ये इसका मतलब ये नहीं होता। ओके, सी क्या कह रहा है, स्वार्थ स्वार्था अयोग्य, ये भी गलत है। चौथा क्या है, योग्यता ना रहने पर भी काम करने की सीख मारना, ये correct option, option number D. Question number third क्या कह रहा है, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, पंक्ति में कौन सा अलंकार है। इसमें पहला अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, रूपक अलंकार, इसमें हो जाएगा आपका अनुप्रास अलंकार। क्वेश्चन नंबर फोर, वागेश्वरी का पर्यायवाची शब्द क्या है। वागेश्वरी, वागेश्वरी का पर्यायवाची शब्द है आपका शारदा। शारदा आपका पर्यायवाची शब्द है वागेश्वरी का। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव में आ जाते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है, अव्यवस्थित वाक्य खंडों में क्रमबद्ध वाक्य बनाइए और उचित क्रम चुनिए। तो इसको वाक्य बनाना है, तो इसमें क्या होगा, कैसे वाक्य। पहले देखो, भारतीय बिना हिंसक विरोध में शुरू से ही सहते आर्थिक और सामाजिक अन्याय चले आ, आए हैं। ओके, सो शुरू से ही शुरू से ही शुरू से ही आर्थिक और सामाजिक अन्याय को बिना हिंसक विरोध के बिना हिंसक विरोध के भारतीय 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 सहते चले आए हैं। शुरू से ही आर्थिक और सामाजिक अन्याय को बिना विरोध के भारतीय सहते आए चले आए हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही है इसमें? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर तरफ चलते हैं। तीन खेर खाती थी वे तीन बेर खाती हैं, ये प्रयुक्त अलंकार है।
कौन सा अलंकार होगा? तो ये जो अलंकार हो जाएगा वो होगा आपका यमक। आगे चलते हैं हम लोग। Question number seven. Question number seven क्या कह रहा है? विस्मय स्थायी भाव किस रस में होती है? विस्मय स्थायी भाव, तो ये जो होगा आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का, ये हो जाएगा ऑप्शन सी, अद्भुत। अद्भुत रस में ये होती है। यद्यपि मोहन धनी है तथापि बहुत दुखी है। मोहन दुखी है पर दुखी है, मोहन बहुत धनी है पर दुखी है। इसमें क्या है? ये साधारण वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य है या ऊपर में से उपयुक्त में से कोई नहीं? ये हो जाएगा आपका मिश्र वाक्य, जो कि तथापि यहाँ लग गया। ओके, जिसके बराबर कोई ना। क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसके बराबर कोई ना, इसको क्या हो जाएगा आपका? अनुपम। जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? जंगल में लगनी आने लगने वाली आग को क्या कहते हैं? दसवां नंबर, तो ये हो जाए आपका दावानल, दावानल। क्वेश्चन नंबर इलेवन, चरण कमल बंदी रघुराई में अलंकार। चरण कमल बंदी रघुराई में अलंकार कौन सा है? तो इसमें हो जाएगा आपका रूपक अलंकार, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तीन लोक से मधुरा न्यारी का अर्थ। तीन लोक से मधुरा न्यारी का अर्थ क्या होगा? तो इसमें आपका जैसे तीनों लोकों में मधुरा ना होना, सबसे निराला मधुरा का बखान तीनों लोकों में है, बहुत सुंदर मधुरा का, मथुरा का होना, तो इसमें आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, सबसे निराला। तीसरा क्या है? मिथिलेश कुमारी किन्हें कहते हैं? राधा, सीता, सत्यभामा या द्रौपदी? इसमें हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, यानी कि सीता। खड़ी बोली का प्रथम में महाकाव्य कौन था, कौन सा था? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य, तो ये आपका हो जाएगा option number B. Option number B क्या कह रहा है? प्रिय प्रवास। आगे चलते हैं। अंत शब्द का मान, अंत शब्द का समानार्थी, अंत, अंता शब्द का समानार्थी पहचानिए। अंता शब्द का समानार्थी क्या होगा? पंद्रहवा नंबर, तो इसका आपका सी ऑप्शन परिणामत। वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं, इसमें कौन सा कारक है? इसमें कौन सा कारक है? तो ये आपका हो जाएगा अपादान कारक, सी ऑप्शन। सेवनटीन, विचार में एक प्रत्यय लगने से बनता शब्द, तो सत्रहवें का क्या हो जाएगा आपका? डी ऑप्शन, जो कि है वैचारिक। ओके, क्वेश्चन नंबर एटीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कह रहा है? शुद्ध वाक्य पहचानिए। मेरी।